तो दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे विलियम शेक्सपियर की लिखी एक बहुत ही खूबसूरत sonnet my mistress eyes are nothing like the sun. आप इसे Sonnet नंबर 130 के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम इस सोनेट को Line By line डिस्कस करेंगे, लेकिन पोएम को शुरू करने से पहले आइए इसके बारे में कुछ खास बातें जान लेते हैं जो आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़रूरी हैं। इस सोनेट को विलियम शेक्सपियर ने 1590 के अराउंड में लिखा था और इसका फर्स्ट पब्लिकेशन 1609 में उन्होंने अपने सोनेट के कलेक्शन में कराया था। यह सोनेट आयम्बिक पेंटामीटर पैटर्न में लिखी गई है, क्योंकि यह एक English सोनेट है तो यह थ्री क्वार्टरन और सिंगल कपलेट में डिवाइड की गई है। और इस सोनेट की rhyming scheme A B A B C D C D E F E F G G है। अगर इस सोनेट की थीम की बात करें तो इसमें शेक्सपियर व्यंग करते हुए दिखाई पड़ते हैं और यह व्यंग, यह सटायर शेक्सपियर उन पोएट्स पे करते हैं जो औरतों की खूबसूरती को अच्छा दिखाने के चक्कर में उनको इतना ज़्यादा आइडियलाइज कर देते हैं, इतना ज़्यादा इमेजिनरी एलिमेंट यूज़ कर देते हैं कि उस पोएम को पढ़ते समय आप यह बता सकते हैं कि इसमें जितना भी कंपेयर किया गया है सब कुछ फेक है और इतनी आइडियलाइज ब्यूटी हो ही नहीं सकती। जैसे दूसरे पोएट जब फीमेल का कंपैरिजन करते हैं तो वो सन से moon, river, flower, perfume, snow etcetera बहुत सी चीज़ें हैं जिसके साथ वो औरत का कंपेयर कर देते हैं, जबकि शेक्सपियर इस पोएम में अपनी मिस्ट्रेस को एक कॉमन ह्यूमन की तरह बताते हैं। और शेक्सपियर कहते हैं कि जो मेरी मिस्ट्रेस हैं, अगर मैं उनको देखूं तो उनमें ये सारी कोई भी क्वालिटी नहीं दिखती कि न उनकी आंखें सूरज की तरह हैं, न ही उनके होंठ गुलाबी हैं, न ही उनकी जो स्मेल है, उनकी जो ब्रीथ है वो कोई परफ्यूम की तरह है। मतलब ऐसी कोई भी क्वालिटी उनमें देखने को नहीं मिलती है, लेकिन फिर भी उनकी मिस्ट्रेस उनके लिए बहुत ही खूबसूरत हैं, बहुत ही स्पेशल हैं और वो अपनी मिस्ट्रेस से बहुत प्यार करते हैं। दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए। आपका छोटा सा सहयोग भी हमारे लिए बहुत मोटिवेशन का काम करता है। तो है दोस्तों, मेरा नाम है दीपक और आप देख रहे हैं लिटरेचर एक्सप्लेन। तो चलिए शुरू करते हैं sonnet my mistress eyes are nothing like the sun by William Shakespeare. Sonnet की शुरुआती लाइन में शेक्सपियर कहते हैं my mistress eyes are nothing like the sun. मैं जिस औरत से प्यार करता हूं, जो मेरी मिस्ट्रेस हैं, उनकी आंखें सूरज की तरह चमकदार नहीं हैं। उनकी आंखों में जो चमक है वो सूरज की तरह नहीं है। अगर हम इस लाइन के फिगर ऑफ स्पीच की बात करें तो दोस्तों आप यहाँ पे सिमिली फिगर ऑफ स्पीच देख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे कंपैरिजन वर्ड लाइक का यूज हुआ है और यहाँ पे सूरज और आंखों का कंपैरिजन किया गया है। आगे की लाइन देखिए, coral is far more red than her lips red. Coral एक रेड कलर का स्टोन होता है जिसे हम मूंगा भी कहते हैं। तो इस लाइन का मतलब है coral is far more red, मूंगा भी बहुत ही ज़्यादा लाल है दैन हर लिप्स रेड, मेरी मिस्ट्रेस के होठों की अपेक्षा, यानी मेरे मिस्ट्रेस के होठों से कोरल भी कहीं ज़्यादा लाल है। If snow be white why then her breast are dun. अगर हम स्नो को वाइट कलर का मानते हैं तो उसकी तुलना में जो मेरी मिस्ट्रेस के ब्रेस्ट का रंग है वह कुछ खास नहीं है, वह ग्रे कलर का है।
If hairs be wire, black wire grow on her head. If hairs be wires, अगर हम बालों को वायर यानी तार के रूप में अगर देखें तो मेरी मिस्ट्रेस के जो हेयर हैं वह ब्लैक वायर की तरह हैं, यानी मेरी मिस्ट्रेस के हेयर ब्लैक कलर के हैं। I have seen roses damask red and white. The poet आगे लिखते हैं कि मैंने ऐसे भी गुलाब, ऐसे भी मैंने रोजेस देखे हैं जो रेड और वाइट कलर के मिक्सचर में बने हैं, उनमें रेड और वाइट दोनों कलर मिले होते हैं। But no such roses see I in her cheek, लेकिन मैंने अपनी मिस्ट्रेस के गालों में ऐसा कोई भी रंग नहीं देखा है, न ही उसके गाल गुलाबी रंग के हैं, न ही उसके गाल सफ़ेद रंग के हैं। And in some perfumes is there more delight, और कुछ ऐसे भी परफ्यूम्स हैं, कुछ ऐसे भी इत्र हैं जिनकी स्मेल में बहुत ही ज़्यादा आनंद है, बहुत ही ज़्यादा डिलाइट है। Than in the breath that from my mistress reeks. Breath का यहाँ पे अर्थ है सांस लेना और रीक्स का अर्थ होता है एक ऐसी स्मेल जो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल नहीं है, बहुत नॉर्मल सी स्मेल है। तो इस लाइन का अर्थ है कि सांसों की अपेक्षा जो मेरी मिस्ट्रेस लेती है। तो चलिए इन दोनों लाइनों का अर्थ हम एक साथ देखते हैं तो आपको इसका कंप्लीट सेंस पता चलेगा। तो पोएट इन दोनों लाइनों में कहते हैं कि कुछ ऐसे भी परफ्यूम हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा आनंद देते हैं। तो जो मेरी मिस्ट्रेस की ब्रीथ है, जो मेरी मिस्ट्रेस सांसें लेती है, अगर उसका कंपैरिजन हम किसी परफ्यूम से करें तो परफ्यूम में मेरी मिस्ट्रेस की सांसों की अपेक्षा कहीं अधिक डिलाइट है, कहीं अधिक आनंद है। यानी परफ्यूम्स मेरी मिस्ट्रेस की सांसों से अच्छा महकते हैं। आगे की लाइन में शेक्सपियर लिखते हैं, I love to hear her speak. मैं मेरी मिस्ट्रेस को जब बोलते हुए सुनता हूं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। येट वेल I know, फिर भी मैं बहुत अच्छी तरह से जानता हूं, that music hath a far more pleasing sound, कि संगीत में, म्यूजिक में मेरी मिस्ट्रेस की आवाज़ से कहीं ज़्यादा आनंद प्राप्त किया जा सकता है। I grant I never saw a goddess go. I grant, मैं यह स्वीकार करता हूँ, I never saw a goddess go, मैंने कभी भी किसी गॉडेस को चलते हुए नहीं देखा है। यानी मैंने नहीं देखा है कि जब कोई देवी चलती है, कोई गॉडेस चलती है तो कैसा लगता है। My mistress when she walks treads on the ground, लेकिन जब मेरी मिस्ट्रेस चलती है तो वह भी एक सामान्य मनुष्य की तरह ही चलती है जो ज़मीन पर चलती हुई मुझे दिखाई देती है। यानी इन दोनों लाइनों का अर्थ है कि मैं यह बात स्वीकार करता हूं कि मैंने आज तक कभी किसी गॉडेस को चलते हुए नहीं देखा है, मैंने नहीं देखा है कि कोई देवी जब चलती है तो कैसा लगता है। लेकिन फिर भी मैं इस बात के लिए श्योर हूं कि जब मेरी मिस्ट्रेस चलती है तो उसके चलने में मुझे एक नॉर्मल ह्यूमन की तरह ही चलना दिखाई देता है। मुझे ऐसा नहीं लगता कि उसके चलने में कोई गॉडलीनेस है, कोई दैवीय क्रिया हो रही है, यानी वह भी एक सामान्य मनुष्य की तरह ही दिखाई पड़ती है।
और यह इस Sonnet की लास्ट की दो लाइनें हैं, तो इसमें shakespeare लिखते हैं एंड येट बाय हेवन, और फिर भी मैं हेवन की कसम खाकर कहता हूँ, I think my love as rare. I think, मुझे ऐसा लगता है कि माई लव एज रेयर, मेरा प्यार बहुत ही रेयर है, बहुत ही यूनिक है और बहुत ही स्पेशल है। As any she belied with false compare, और मेरी मिस्ट्रेस भी आम इंसानों की तरह ही है, लेकिन मेरी मिस्ट्रेस को अच्छा बताने के लिए उसकी झूठी तारीफ करने की कोई ज़रूरत नहीं है। वह जैसी भी है मेरे लिए स्पेशल है।